दोस्तो एवाम मेरे विद्यार्थियों पहला वीडियो हमने अपलोड किया था हेंद्री लोसे यह सॉलूसन चैप्टर का दूसरा टॉपिक टॉपिक का नाम है आइडियल सॉलूसन वर्ड है आइडियल हमेशा बात करते हैं आइडियल बेटा का आइडियल बेटा कौन होता ह जो साधी से पहले, माबाप का पूरा केयर करे, दिन भर में दो-चार बार फोन करे और साधी के बाद भी बदल न जाए, चुकि इनसान साधी के बाद बदल जाते हैं, ऐसे लक्षन बहुतों में पाई जाते हैं लेकिन वो आइडियल बेटा, जो साधी के बाद भी उतना ही टेयर करे, और उतना ही फोन करे, जिसके अंदर कोई चेंज़ी न हो, वो आइडियल बेटा है उसी टाइप से ideal teacher, ideal teacher किसको बोलते हैं, कोई teacher class में मन से पढ़ा रहा है, बच्चा पढ़ रहा है लेकिन बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है, वो बच्चा सर से मिला, सर का tuition join कर लिया, वहाँ पूरा पैसा दे दिया, सर वहाँ पे भी पूरा मन से पढ़ा रहा है, फिर भी बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है, उस teacher को बोलते है, ideal teacher, जिनका classroom teaching और coaching teaching या tuition teaching में कहीं कोई अंतर नहीं हो, दोनों जगरा same to same पढ़ा है, इस टाइप के teacher को बोलते है, ideal teacher, यानि उस बच्चे को न तो class में समझ में आए, ना tuition में समझ में आए, चुकि उनका पढ़ाने का pattern same है, उसी type से ideal solution, ideal solution क्या होता है, मान लेते हैं, यह component है, A और A, यह दूसरा component है, B और B, इसका अपना force है 5 Newton का, इसका अपना force है 10 Newton का, दोनों को जब आपस में मिला देंगे, तो यह AB बना, और इसका force हो गया, 5 प्लस 10, 15 Newton, यानि इसमें न तो force बढ़ा, नहीं force घटा, इसको दूसरे भात्सा में आप समझ सकते हैं, यह पहला बच्चा है, जो per day minimum 12 घंटे पढ़ता है, और यह दूसरा बच्चा है, जो per day 5 घंटा पढ़ता है, दोनों ने आपस में दोस्ती किया, और दोनों मिलकर combine study करने लगा, अब क् दोनों का जो फोर से, दोनों का जो पढ़ाई का जो घंटा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ, पहले जितना पढ़ता था, मिलने के बाद अब भी उतना ही पढ़ने लगा है, यानि 12 प्लस 5, 17 घंटा, तो इस टैक्टिर सॉलूशन को बोलते हैं, ideal सॉलूशन, पहले आज भी इसका डेली रूटिन वैसा ही है, यानि ये ideal सॉलूशन है, जिसका example है, नॉर्मल हेप्सेन और नॉर्मल हेप्सेन, आपस में मिलने से वांडरवाल फोर्स रहता है, जिसके चलते न बहुत अधिक प्रेमभाव रहता है, न बहुत अधिक दुस्मनी रहता है, यान जो फोर्स पहले था, मिलने के बाद भी वही फोर्स है, इसमें न तो अफिलिटी बढ़ा, नहीं रिपल्सन बढ़ा, ये ideal सॉलूशन है, आइडियल सॉलूशन का कंडीशन क्या होता है, ये रॉड्स लोग को पुरी तरह मानता है, मतलब पी एज एक्वल टू पी नॉट दूसरा, चेंज इन वॉलूम जीरो, पहले जितना घुमता था, दोस्ती के बाद उतना ही घुम रहा है, न घुमना बढ़ा, न घुमना घटा, तीसरा, जो भी खर्चा था, जो भी पॉकेट खर्च था, मान लेती इसका पॉकेट खर्च 5,000 रुपया था, इसका पॉकेट खर्च 7,000 रुपया था, मिलने के बाद टोटल 12,000 रुपया का ही खर्च हो रहा है, यानि चेंज इन इन्थल्पी वो भी जीरो हो गया, यानि कहीं कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, इस टाइप के सॉलूशन को हम लोग बोलते हैं, आइडियल सॉलूशन, जिसको हम लोग इंग्लिश में डिफाइन करेंगे, कि दा सॉलूशन इन वीच, दा मैगनी चूट अफ इंट्रेक्शन बिट्विन सॉलूट सॉलूट इज इकोल टू सॉलूट सॉलूट और सॉलूट सॉलूट इंट्रेक्शन, एपजांपल आपने समझ गया, नॉर्मल हेप्षेल और न नॉन आइडियल सॉलूट जिसमें ये दो दोस्त जब आपस में मिलेंगे, तो वैसा कंडिशन में इनका दोस्ती या तो बहुत ज़्यादा रहरा हो जाएगा, या फिर इनका घुमना फिरना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, या घड़ जाएगा, खर्चा बोले तो थल्पी चेंज या तो बढ़ जाएगा, या फिर घड़ जाएगा, किस टाइक को बोलते हैं, नॉन आइडियल सॉलूशन, जो कि दो टाइक का होता है, एक होता है पॉस्टिव डेवियेशन, और दूसरा होता है निगेटिव डेवियेशन, तो सबसे पहले हम दोख समझते हैं पॉस्टिव डेवियेशन को, ये बंदा दीन भर पढ़ता था, ये और किताबे अक्सर बाते करते रहते, हर कोई बोलता इस बार का टॉपर यही बनेगा, चुकि हर लाइन को अंडर लाइन कर पढ़ता था, ये 24 घंटे में मिनिममम 15 घंटा पढ़ता था, और ये बाइन दसकड़ी किया जाए, इसकी तैयारी इन्होंने पहले से कर ली थी, बोला पढ़ेंगे, और पढ़ने से पहले फेस्बुक में अपडेट कर लिया, कि आज हम लोग जा रहे हैं पढ़ने के लिए, जबर जस्त तैयारी के साथ, पूरा चाय के लिए 2-4 गैलन दूद उनका विवस्था कर लिया था, आठ-दस पेटी पारले जी मंगवा लिया, और पढ़ने के लिए बैठा, उसके पहले चाय पीना सुरूतिया, दीरे-दीरे सारा पारले जी खा गया, पूरा रात पारले जी खाया, पूरा चाय पी लिया, पढ़ा मुश्किल से 1 घंटा, मत दूसरा बंदा जो 3 घंटा पढ़ता था, दोनों जब मिला, तो 15 प्लस 3, 18 घंटा पढ़ता था, और मुश्किल से 1 घंट पढ़ रहा है, मतलब आपसी फोर्स दोनों का घड़ गया, और अब इन्होंने क्या किया, अब इन्होंने राची का चप्पा चप्पा घुमना सु ग्रेटर देन जीरो, खर्चा काफी बढ़ गया है, चुकि आजकल दाम भी बढ़ते जा रहे हैं, वैसे कंडिशन में, डेल्टा एच मिक्सिंग यानि इन्थलपी चेंज ग्रेटर देन जीरो, अब यह रोल्स लो को फॉलो नहीं कर रहा है, पी ए इस ग्रेटर देन पी न जिसको अपनी भासा में, वंडर्फुल लिक्विड बोलते हैं, जो कि बिहार में बैन है, लेकिन जारखंड में आज भी चल रहा है, और दोस्तों पता ही हो कि इन्सान अलकोहल क्यों पीता है, या तो खुसी में पीता है, या गम भुलाने के लिए पीता है, और वैसे आद अलकोहल जसका तस रहेगा, वो गम हमेशा रहेगा, तो यह अलकोहल है, यह वो बंदा है, जो दिन भर पढ़ता है, सुबह साम पढ़ता है, रात दिन पढ़ता है, हर लाइन को अंडरलाइन कर पढ़ता है, और हर को यही जानता है, कि इस बार का टॉपर यही, लेकिन अच क कंडीशन में जैसरी यसके इसके साथ इंठ्रेक्शन घुए यह अल्कुहल था आपक का हाइड्रोजन bond मजबुत था आपस में concentration बना हुआ था force of attraction बना हुआ था जैसी ये आया इस hydrogen bond को तोड़ दिया अब ये फिरी ये फिरी और दोनों पहले से फिरी हो गये वैसा condition में volume बढ़ना शुरू हो गया enthalpy change बढ़ने लगा roll slow में deviation आने लगा और इस type के solution को बोलते हैं ideal solution with positive deviation यानी the solution in which the magnitude of interaction between solute solvent is less than solute solute and solvent solvent interaction दूसरा है दोस्तो non-ideal solution with negative deviation इसमें क्या है ये जस्त मेरे life से related है जब मैं 10th class pass किया जो उसमें 11th class में science ले लिया 11th गर बढ़ाने लगा लेकिन फिर 12th में संभल गया तब तक घर वालों की सोच बदल गई थी फिर उसके बाद मैंने जेवियर कोलेज से graduation किया और फिर उसके बाद master degree MSC का result बड़ा ही दंदार था उस समय दंदार करने का मतलब था कि MSC part 1 में हम जोग 110 बच्चे थे और जब part 2 में पहुँचे तो मात्र 10 बच्चे थे क्यों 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 ऐसा ही हाथ्सा हो रहा था जैसा क्लास 11 में और गलती से मैं दस्वे नंबर पे था उसी समय क्लास MSC part 2 में मेरी दोस्ती एक दोस्त से हुई वो दोस्त दिन भर पढ़ता था मैं उसके पास गया बोला दोस्त थोड़ा मेरी मदद करो तुम मुझे MSC पास करवा दो वो बंदा तयाद हो गया फिर मैंने सारा ट्यूसन कोचिंग से सन्यास लिया दोनों मिल के जम के पढ़ने लगे उसमें मैं लाइट में इतना पढ़ा कि साइब आज तक कभी नहीं पढ़ा नतीजा यह हुआ नतीजा यह हुआ कि उसमें टॉपर बनना तय था चुकि मेरे ब्रांच में बस तीन ही बन देते जिस ब्रांच को मैंने लिया हुआ था तो टॉपर बनना तय था और जबर जस्ट पढ़े घर से बाहर निकलना छोड़ दिये यानि डेल्टा भी मिक्सिंग लेज देन जीरो यानि हर कुछ घड़ गया और पढ़ाई बढ़ गया इसी को बोलते हैं नॉन आइडियल सॉलूशन विट निगेटिव डेविलेशन मतलब दा मैर्निचूट अफ इंट्रेक्शन बिट्विन सॉल्यूट सॉल्यूट इच जो दोनों के मिलने से हाइड्रोजन बन बनता है क्यों आइडियल सॉलूशन विट निगेटिव डेवियेशन